हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल धाव में दोस्तों जैसा कि प्रिवेस एड़ो में हम लोगोंने सिंपल इसकेल से रिलेटेड कुईस्चन देखा था उसका आरेह भी बनाया था आज के इस वीडियो में हम लोग सिंपल इसकेल से ही रिलेटेड जो हमारा प्रिवेस एड़ का कुईस्चन है अर्था 2020 का जो कुईस्चन आया हुआ है उसका हम लोग सॉलूशन देखेंगे और उसका आरेह भी बनायेंगे जिससे आपको एक कांफिडेंस बिल्ड हो आप एक किसी देडिकल यहां दिया हुआ है कि एक सेंटीमीटर एक मईतर वाले स्केल प्लेवकों को बनाई यह प्ले इसकेल तो वह सिंपल इसके निधियो मग सॉच्वाज granting को बनाइए जिसमें मेर्व ड şimdi स under the water पड़े जा सके यो यह 10 मीटर तकक की मैंका सके इसविखेंगे 8.4 मीटर की दूरी दर्साई है यहां क्या दे रहा है जो हमारा है 1 cm is equal to 1 m अगर हम इसको देखें यहां हमारा 1 cm is equal to 1 m यहां हम देख रहे हैं जो यह होगा छोटा वाला वो क्या होगा हमारा distance taken on drawing ड्राइंग पर लिए हमारा 1 cm होगा लेकिन जो actual length है वह हमारा 1 m होगा अर्था अगर हम कहा दें कि यह हमारा marker है वह किन्हा है आपका 10 cm का है लेकिन हम इसको drawing पर एक सेंटिमीटर के बना दे तो यह क्या होगा जो हम ड्राइंग पर बना रहे है वह हमारा 10 cm है तो यह कहा रहा है जो हमारा हमारी आंटीटीश कहते है दी हानाुन अर्या फाइंड आउट कर सकते हैं आर्यों फिस्क्लट होगा आपका दीश्सेंस कि अउरन टेटन अन ड्राय आइन अप मेन अनीय चाहो होगा या एक्ट्वरस होगी यह आपको फार्मूले याद होने चाहिए इसमें आपको कुछ नहीं करना है जो आपका lowest अर्था जो minimum होगा उसको हम लोग उपर रखेंगे और जो हमारा maximum होगा उसको हम नीचे रखेंगे वो हमारे representative fraction निकल जाएगा तो यहां हमारा एक centimeter उपर हो जाएगा यहां हम देख रहें जो unit है वो क्या आज सेम नहीं है यूनिट को सेम करने के लिए हम उसमें कुछ multiply कर सकते है या डिवाइड कर सकते है तो यहां हमको पता है कि जो हमारा एक meter होता है वो क्या 100 centimeter के बराबर होता है अर्था दमकर हैं तो एक meter is equal to 100 centimeter यहां हम लिख सकते हैं एक म सब संटीमीटर से संटीमीटर कैंसेल आउट हो जागा तो यहां जो हमारा एफ देख रहे हैं आप लोग और एफ इस इकोल टू वन अपान हंड्रेट यह हमारा और एफ फैंड आउट हो गया अर्थ अथम लोग ने आ यह हमारा निकला भी अभी हम इससे जो हमारा सकते हैं कि यह भी तो पता हुना चीछ किसके लिए हमने बताया था कि जो फार्मूरा होता है मापनी की लंबाई के लिए वह था आरेफ इंटू यहां को कुश्चन में देखते हैं जो हमारे सकते हैं यहां से लेंथफ इसकल निकालने के लिए पार्मूला तो आपको पता हुना चाहिए या आपको याद होना चाहिए LOS LOS is equal to हो जाएगा हमारा RF into Maximum Capacity of Scale यह आपका formula है यह आपको याद होना चाहिए इसमें क्या हमको RF find out है और Maximum Capacity of Scale हमको दिया हुआ है यह किना है 10 मीटर है यहां से हम लोग find out कर लेंगे LOS 1 upon 100 into 10 मीटर यहां हम लिख लेता है 10 मीटर अगर हम इसको मीटर को अगर हम centimeter में convert करना चाहिए तो क्या करेंगे 100 से multiply करेंगे तो यह हमारा centimeter में convert हो जागा यहां हम क्या कर सकते है 1 upon 100 into 10 into 100 क्या हो जागा centimeter यह आप लोग देख रहे हैं यह मीटर को मेरे centimeter में convert कर दिया अब क्या होगा scale यह आप given में लिख सकते हैं given करके दिया हुआ है ऐसा लिख के कि दिया हुआ है 1 centimeter is cut to 1 meter उसके नीचे लिखेंगे कि maximum capacity of scale उसके बाद आप लोग क्या लिखेंगे आरेफ इसके बाद क्या लिखेंगे कि द्राइंग पर ली गई माप अपान वास्तिक माप का जो हमारा अनपात होगा वह हमारा आरेफ होगा तो हमको पता होना चाहिए कि आरेफ इंटू maximum capacity आप इसकेल निकाल लेंगे यहां से हमारा आ जागा LOS 10 cm आ गया यह आपको solve करना है जो हमारा कर देते हैं दोस्तों यहां हमने मिन डाफ्टर को सेट कर लिया अब हम लोग step by step समझेगे कि जो हमारा डाटा आया है उसके अनुसार हम लोग scale का आरे कैसे बनाते हैं तो हम लोग से बात करते हैं देखे सबसे कहले क्या करेंगे जो हमारा यहां से हम लोग मिन डाफ्टर को जोगा वो जीरो पर सेट कर लेंगे उसके बाद और रिजेंटल लाह इन द्रा करेंगे आप क्या करंगे 8 में हाइट का में यहां यह वे हम यह लोग यह लोग करेंगे अब क्या करेंगे यहां से इसको सेट करनेगे है यहां से लास्ट चाप को हम जो आयत का लास्ट हो रहा है उससे मिला देंगे इस तना से और इसको हम लोग सेट करेंगे क्योंकि इसके ही पैरलर साई लाइने हमको ड्रा करना है तो इसको हम लोग कस लेंगे अब क्या करेंगे इस चाप से इसको मिला देंगे देखिए आपका ये जो है दस भागों में बढ़ गया है एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नो दस अब क्या करेंगे ये हमने सारे कीच लिए अब फिर इसको हम इनी ड्राफ्टर जो है उसको जीरो डिगरी पर सेट करने के बाद इसके पहलर ये जो हमारा इसकी आयत की दो मिन ड्राफ्टर को फिर जीरो पर सेट करेंगे ये हमारा जीरो पर सेट हो गया इस तरह थे अब क्या करेंगे यहां सेंग लोग अब यह हमारा दस भागों में बढ़ गया है देखिए आपको कंसेप्ट के लिए होना चाहिए आपका कुशन किसी भी तरह से सकता है तो आप लोग को कंसर्प्ट करेंगा करने के लिए गया बलाग को भी हम क्या करने के लियो हमारा क्यूंकि हमारा कूस्ट देख क्या है और क्याए pegar sweeping गया है करना है दस भागों में बाठना क्योंकि हमकर हम 0.4 मीटर की बात करें 0.4 मीटर इस इकल टो हजाएगा 0.4 इंटू 10 सेंटीमीटर आप लोग देख रहे हैं चार सेंटीमीटर आ जा रहा है अर्थात हम कहा सकते हैं जो हमारा ये इसकेल है इस पर आपको एक मीटर तथा फोर सेंटीमीटर को रिपरजेंट करना है तो हम लोग क्या कर रहा है अब इसको भी एक ब्लाप को भी दस भागों में बाठनेंगे तो सेम होई प्रोसेस अपनाएंगे यहां से एक लाइन ड्रॉप करेंगे इक लाइन हमने इप्डरा कर दिया इसको वी 10 भागों में बाठनेंगे एक दो तीन च्यार पांच छे साथ आठ नों दस यह हमने दस भागों में इसको बाठने आप क्या करेंगे इस वाल लास्ट चाहप को इस छोट से मिला देगे अब मिला देना हम हम लोग मिनिट आफ्टर को सेट कर लेंगे इस तरह से इक मिनिट आफ्टर सेट हो गया इसको हम मिला दे रहे हैं यह देखिए हमने इसको दस भागों में बाठ दिया है अब फिर वही हम इसके पैरल लाइन खीच देंगे सब्सक्राइन और वहाद करेंगे यह हम लोग जो बनाएंगे यह इसकी वीच की दूरी होगी आप जब भी बनाएगा तो वह और इक्वल होंने चाहिए वहीं प्वाइंट रहता है यह वारा प्वाइंट क्योंकि इसमें गलतियां बच्चे करते हैं तो आप लोग का जो रहेगा यह इक्वाद दूरी होनी चाहिए और क्या है यह बनाए है यह हमारा एक्चुल लेंथ पर नहीं है क्योंकि हम अगर वाइड गोर्ट एक्चुल लेंथ बनाएंगे 10 cm का तो आपको उतना अच्छी विजबर नहीं होगा इसलिए हमको यह अन्नोन अन्नोन मेजर पर बनाएं जिससे आपको विजबर हो लेकिन आप जब भी डाइंग सीट पर बनाएगा तो आप 10 cm का ही स्केल बनाएगा जो कि आपका यह जितना आया है उसी माप अब यह हमारा दस भागों में बढ़ गया तो अब हम इसको जो हमारा कुश्चन है कि इस स्केल पर 8.4 मीटर की दूरी दरस है अब उसको हम दरसा सकते हैं इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले डामेंशनिंग कर जाते हैं इधर जो होगा वह हमारा क्या होगा cm होगा और मीटर जो होगा अर्था जो बड़ा रण बड़ा यूनिट होगा वह हमेंशा राइट हैंड साइड पर ही होगा अब क्या करेंगे इसका हम एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो इस तरह से हम लोग इसका डामेंशनिंग इधर आपका 10 होगा अर्था यह 10 cm का एक बलाक है और यह जो है आपका यह 9 मीटर का है अब हम लोग 8.4 मीटर को इस स्केल पर डर्षा सकते हैं यहां से क्या करेंगे जो हमारा एक है एक लाइन खीचेंगे कुछ इस तरह से एठ होगे अब इधर समको किन्ना 4 cm चार सेंटिमेटर के लिए 1,2,3,4 चार एक ऐसे पॉइंट लगा के उस पॉइंट के उपर ही हम लोग एक एरो लगाएंगे यह होगी हमारा अब यहां से हम लोग डैमेंशनिंग कर देंगे हमारा इसके त्यार होगा यह यहां से आयरो वगएरा आप लोग बनाएगा पर्फेक्ट क्यूंकि एक्जामनर का जो नजर होता है वो आपके ड्राइंग के हर एक इस्टिप पे नजर रहता है अगर आपने हर इस्टिप सइस बनाया है तो आपका जो दस नंबर है वो आपको मिलना ही मिलना आए तो आपको ड्राइंग से अच्छा मार्स कर सकते हैं और कभी कभी बहुत खराब नंबर आ जाता अगर आपने सइस से बनाया नहीं है तो यहां क्या करेंगे अब हम लोग जो है एट मी यह हमारा एक स्केल त्यार हो गया है अब स्केल का जो हमारा एलो एस है उसको भी हम लोग डानेंशन कर ले रहे हैं यह हमारा बजाएगा एलो एस इस इक्वल टू टू टेन सेंटीमीटर यह देख रहे हैं हमारा एक्जाम में आया हुआ कुश्चन है यह आपका कंप्लीट बने लिए हैं सेम इसी तरह आपको बना के आना है आपका जो इग्राम ना होगा अच्छा नंबर देगा इसमें कोई डाउट नहीं है आपको यह अच्छे सा समझ में आ गयागा अगर कोई भी इसमें कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में लेख सकते हैं और आपको नेक्स्ट यहीं दान्वा